हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 7 जनवरी और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 7 जनवरी 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो एंड तक देखेगा, पूरी वीडियो बहुत ही शानदार होने वाली है डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ। साथ ही साथ हम लोग स्टैटिक जीके पर भी फोकस रहेंगे, तो हम लोग बहुत ही अच्छे से काफ़ी कुछ सीखने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक आपको देखना है। चलिए हर बार की तरह रोजाना की तरह रिवाइज करते हैं एक दिन पहले का करंट अफेयर सिर्फ एक मिनट में, उसके बाद आज की तरफ बढ़ेंगे। अभी हाल ही में इसरो जो है, जो कि भारत की स्पेस एजेंसी है, इसने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों का उपयोग करके स्पेस में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर दिया है। और हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार ने हट्टी कम्युनिटी को एसटी का दर्जा दे दिया है। एडिडास ने चीन के बाहर एशिया में पहला अपना वैश्विक क्षमता केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है चेन्नई तमिलनाडु में। इसके अलावा न्यायमूर्ति संजीव खन्ना जी को नालसा का कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। फ्रांस डिजिटल शेंजेन वीजा जारी करने वाला यूरोपियन यूनियन का पहला देश बन गया है। पश्चिम बंगाल के सुंदरबन शहद, काला नुनिया चावल, तंगेल और कादियाल साड़ियां, इन सबको दिया गया है जीआई टैग। इसके अलावा रानी दुर्गावती अन्न प्रोत्साहन योजना को मंजूरी मध्य प्रदेश में मिली है। गोवा में 10वीं शताब्दी का कदम्ब शिलालेख पाया गया है। और अभी जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने आवाम से आवाम के लिए नाम का पोर्टल लॉन्च किया है। सेबी के नए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर नियुक्त किए गए हैं राम मोहन राव। ये टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विकली रिवीजन। ऐसे ही क्विक रिवीजन के लिए आप रोजाना के करंट अफेयर देखते रहिए। इसकी पीडीएफ और क्विज आपको डेली प्रोवाइड की जाती है। ये आपको mjt ऐप पर मिल जाएगी या फिर आप इसे टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हो। टेलीग्राम पर जाना है, mjt education search करना है और ज्वाइन कर लेना है। फ्री में डिटेल वाली पीडीएफ आपको वहां पर मिलेगी। शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस थीम के साथ 5 जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया गया? तो राष्ट्रीय पक्षी दिवस ये दोस्तों मनाया जाता है 5 जनवरी को, और इस बार की थीम थी लड़ाई का अधिकार या कहें right to fight. Right to fight किसके लिए? पक्षियों के, पक्षियों के अधिकार के लिए लड़ाई है ना, क्योंकि पक्षियों का ख्याल नहीं रखा जाता है। पक्षियों को तो मतलब ऐसा समझा जाता है कि, अम, कि ये कोई जीव नहीं है, मतलब इनकी जीवन की महत्वता नहीं दी जाती है। तो इसलिए इनके जीवन को महत्वता दी जाए और इनकी सुरक्षा के लिए कुछ प्रयास किए जाए, तो इसलिए ये दिवस जो है इस थीम पर बेस्ड है। 5 जनवरी को ये मनाया जाता है पक्षियों के प्रति प्रेम और जागरूकता बढ़ाने के लिए। सबसे पहले 2002 में मनाया गया था। बर्न फ्री यूएसए और एवियन वेलफेयर नाम का एक संगठन है, इनके द्वारा मिलकर के इसकी शुरुआत की गई थी। फिर धीरे धीरे सभी देश मनाने लगे। भारत जो है ये 5 जनवरी को मनाता है। राइट टू फाइट इस बार की थीम है। अच्छा, ये तो रहा राष्ट्रीय पक्षी दिवस। ऐसे ही विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। मैंने इसके बारे में आपको समझाया था कि पक्षी कैसे प्रवास करते हैं, अपने अपने मौसम जलवायु के अनुकूल वो एक जगह से दूसरी जगह पर प्रवास कर जाते हैं।
तो ऐसे ही दो बार इनकी प्रवासन क्षमता को या कहे कि प्रवासन प्रवृत्ति को चिन्हित करते हुए दो बार साल भर में हम लोग मनाते हैं विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, एक मई के सेकंड सैटरडे को और एक अक्टूबर के सेकंड सैटरडे के। अगर 2023 में बात करें तो ये 13 मई और 14 अक्टूबर को पड़ा था, यानी मई और अक्टूबर के दूसरे दूसरे शनिवार को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और ये वाला कौन सा है? राष्ट्रीय पक्षी दिवस। चलिए, जनवरी के महत्वपूर्ण दिवस अभी तक तीन आए हैं। एक जनवरी को डीआरडीओ स्थापना दिवस, चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस और पांच जनवरी को मनाया गया राष्ट्रीय पक्षी दिवस। अगला, हाल ही में किस राज्य सरकार ने छात्रों के लिए गुणोत्सव 2024 शुरू किया गया? तो गुणोत्सव 2024 ये असम सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। और ये किसके लिए शुरू किया गया है? छात्रों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, खास करके स्टूडेंट्स या कहें शिक्षा जो वहाँ की प्रणाली है उसकी चेकिंग के लिए, उसका एनालिसिस करने के लिए, उसका मूल्यांकन करने के लिए ये शुरू किया गया है। तो ये पांचवा इस बार का गुणोत्सव है और गुणोत्सव 2024 जो है ये 40 लाख छात्रों को ध्यान में रख करके शुरू किया जाएगा। इन 40 लाख छात्रों का मूल्यांकन किया जाएगा। यहाँ पर स्कूलों में शिक्षा कैसे दी जा रही है, शिक्षा की गुणवत्ता क्या है, सीखने की जो परिणाम है वो किस प्रकार से चल रहे हैं, ये सब का यहाँ पर अच्छे से मूल्यांकन किया जाएगा। तो असम सरकार ने इसे शुरू किया है। तीन जनवरी से आठ फरवरी 2024 तक ये चलेगा, कई चरणों में चलेगा। तीन जनवरी से शुरू होगा तो आठ जनवरी तक एक बार, फिर उसके बाद पंद्रह जनवरी से ऐसे ऐसे करके मतलब कई चरण, कई स्टेजेस में पूरे राज्य भर के सभी स्कूलों को कवर किया जाएगा। तो शुरुआत इसकी डिब्रूगढ़ असम से की गई है। ओके, अब आया है असम। असम को देखो, पिछले दिनों में करंट अफेयर की वजह से क्यों क्यों चर्चे में रहा था। अभी इसका अमृत वृक्ष आंदोलन नाम से एक अभियान हुआ। अमृत वृक्ष आंदोलन ऐप भी इन्होंने जारी किया था उसी अभियान के तहत। उसने नौ Guinness book of world record में नौ सर्टिफिकेट प्राप्त किए, मतलब नौ जगहों पर नौ कैटेगरी में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और असम उच्चतर माध्यमिक शिक्षा परिषद, इन दोनों का विलय कर दिया गया असम सरकार के द्वारा। विश्वनाथ घाट 2023 में भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव बना था। मुख्यमंत्री आत्मनिर्भर असम अभियान चलाया गया था असम सरकार द्वारा और सरपंच संवाद मोबाइल ऐप यहाँ के गवर्नर ने लॉन्च किया था। यहाँ पर चार नए जिले बनाए गए, बजाली, विश्वनाथ, होजाई और तामुलपुर। अब असम से जानिए डिटेल। तो देखो यहाँ पर ये तैंतीस दो पैंतीस हो चुके हैं, एक्चुअली में इकतीस थे, अब ये चार और जिले हैं जुड़े, जिले जुड़े हैं और अब ये संख्या हो गई है थर्टी फाइव। ये अपडेट करना है। दिसपुर जो है इसकी कैपिटल है। हेमंत विश्व शर्मा बीजेपी पार्टी से सीएम है। असम आपको यहाँ पर दिख जाएगा इंडिया के मैप में, यहाँ पर ये रहा असम। गुलाब चंद कटारिया जी नए गवर्नर हैं, याद रखना नाम। यहाँ पर सात नेशनल पार्क है, रायमोना, काजीरंगा, मानस, नामेरी, ओरंग, डिब्रूगढ़ सैखोवा और देहिंग पटकाई। देहिंग पटकाई सबसे छोटा भी है।
बिहू नृत्य यहाँ का बहुत ही फेमस है और बिहू जो है ये तीन प्रकार का होता है। भोरताल नृत्य भी यहाँ फेमस है, खम्बालिम भी फेमस है। असम पूर्वोत्तर के इन सभी राज्यों से अपना बॉर्डर शेयर करता है, तो आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है। जो भी राज्य आपको लगे कि ये पूर्वोत्तर राज्य है तो समझिए वो असम से बॉर्डर शेयर कर रहा है। आगे जनवरी 2024 में एशियाई विकास बैंक का नया कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो जनवरी 2024 में अभी हाल ही में आईएएस, वरिष्ठ आईएएस रही विकास शील जी को नियुक्त किया गया है एशियन डेवलपमेंट बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी कार्यकारी निदेशक। तो ये है विकास शील जी। तो ये अब एशियाई विकास बैंक में जाएंगे। तो ये उन्नीस सौ चौरानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं विकासशील जी। एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर बात करें हम लोग तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है और मात्सुकु अस्कवा ये इसके अध्यक्ष हैं। अच्छा, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने ना भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट का अनुमान 6.7% बताया हुआ है, ये भी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। एशियन डेवलपमेंट बैंक में टोटल 68 सदस्य देश हैं, सदस्य देश जो है ये 68 हैं। मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। अब यहाँ कुछ प्रमुख नियुक्तियां हुई हैं, बहुत ही ध्यान से ये पेज देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल फिलहाल की नियुक्तियों में बहुत बड़ी बड़ी नियुक्तियां हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे संजीव खन्ना जी जो कि दूसरे सबसे वरिष्ठ न्यायाधीश हैं भारत में, ये नालसा के कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। करण अडानी को अडानी पोर्ट्स का नया एमडी बनाया गया है। गीतिका मेहता को निविया इंडिया का एमडी बनाया गया है। इंपॉर्टेंट अगला सबसे ज्यादा है अरविंद पनगड़िया। अरविंद पनगड़िया जी सोलहवें वित्त आयोग के नए चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। सोलहवें वित्त आयोग का गठन कर दिया गया है। प्रमोद अग्रवाल को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और पांच राज्यों में चुनाव हुआ था, इन पांच राज्यों के सीएम नियुक्त किए गए हैं नए। तो ये पांच राज्यों के सीएम कौन कौन है? भजन लाल शर्मा राजस्थान के, डॉक्टर मोहन यादव मध्य प्रदेश के, विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के और लाल दोहुमा मिजोरम के और रेवंत रेड्डी तेलंगाना के मुख्यमंत्री बने हैं। क्लियर है? याद रहेगा ये पूरा पेज, महत्वपूर्ण है, याद रखना। अच्छा, एक और जरूरी बात, आप लोगों के लिए महामैराथन लाया जा रहा है Current Affairs 2023। 2023 का पूरा का पूरा निचोड़, टॉप 500 क्वेश्चंस आपके लिए लाए जा रहे हैं और ये महामैराथन बहुत ही जल्द होने वाला है आपके इसी चैनल mjt education पर। तो आने वाले आपके किसी भी एग्जाम के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और इसमें डिटेल में मैं समझाऊंगा भी और फटाफट तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे। महामैराथन ये तीन पार्ट में हो सकता है आपके लिए लाया जाए, जिसमें पहले और दूसरे पार्ट में दो दो सौ क्वेश्चन रहेंगे और तीसरे पार्ट में सौ क्वेश्चन बाकी के रहेंगे, जिस हिसाब से आपका ये महामैराथन पूरा कंप्लीट होगा। जनवरी से लेकर के दिसंबर 2023 तक का संपूर्ण इसमें आपका कवरेज होगा, ठीक है ना। यूट्यूब पर मिलेगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। आगे हाल ही में जारी भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर 2023 सूचकांक में कौन सा शहर टॉप पर है? तो दोस्तों अभी भारत में महिलाओं के लिए शीर्ष शहर इस नाम से एक रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट में चेन्नई जो है, जो कि तमिलनाडु की कैपिटल है, ये टॉप पर रही है। तो ये रिपोर्ट जारी किसने किया है? महिलाओं की प्रगति को लेकर के, महिलाओं की स्थिति को लेकर के। तो यहाँ पर ये अवतार ग्रुप ने जारी किया है। अवतार ग्रुप ने अभी सिटी इंक्लूजन स्कोर के आधार पर भारत में महिलाओं की स्थिति को देखते हुए, महिलाओं की ग्रोथ को देखते हुए एक लिस्ट जारी की है और इस लिस्ट में टॉप पर चेन्नई रहा है। चेन्नई के अलावा अगर बात करें सेकंड टॉप पर बेंगलुरु रहा है, फिर थर्ड पर पुणे, फिर मुंबई, फिर हैदराबाद वगैरह वगैरह। क्लियर है? तो टॉप फाइव शहर में ये सभी हैं। आगे, हाल ही में किस राज्य के हस्त निर्मित कालीन और वांचो लकड़ी के शिल्प को जीआई टैग दिया गया? तो ये हस्त निर्मित कालीन और वांचो लकड़ी जो है ये है अरुणाचल प्रदेश के प्रोडक्ट और इनको अभी दिया गया है जीआई टैग। जीआई मतलब जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। वैसे तो तीन प्रकार के प्रोडक्ट को दिया गया है, एक तो ये कालीन है इसको दिया गया है, एक वहाँ की स्पेशल अदरक है उसको भी मिला है जीआई टैग, और वहाँ की लकड़ी के ये जो क्राफ्ट बनाए जाते हैं इनको जो इसकी कला है उसको दिया गया है जीआई टैग। तो ये तीन प्रोडक्ट हैं, तीन उत्पाद हैं। आदि कीकिर नाम है अदरक का, और तिब्बती निवासियों द्वारा जो हस्त निर्मित कालीन बनाए जाते हैं और इसको, और वांचो समुदाय द्वारा जो लकड़ी की निर्मित वस्तुएं हैं जैसे कि ये मैंने दिखाया आपको, इनको, इन तीनों प्रोडक्ट को दिया गया है जीआई टैग। और ये तीनों कहाँ के हैं? अरुणाचल प्रदेश के हैं। ठीक है जी। अच्छा, कल मैंने पश्चिम बंगाल के बताए थे, आज अरुणाचल प्रदेश के। ऐसे ही पिछले दिनों में कुछ और जीआई टैग रहे हैं जिनको हम लोग रिवीजन करेंगे। तो अभी काला नूनिया चावल, सुंदरबन शहद और कादियाल साड़ियाँ ये पश्चिम बंगाल के प्रोडक्ट हैं जिनको जीआई टैग मिला है। मेघालय की गारो दमकंदा, लाकाडोंग हल्दी और लरनाई मिट्टी के बर्तन को मिला है जीआई टैग। लद्दाख के सी वर्क थान को, अरुणाचल प्रदेश की याक चुरुपी को, जम्मू कश्मीर के पश्मीना क्राफ्ट, भद्रवाह राजमा, रामबन सुलाई शहद, राजौरी चिकरी वुड क्राफ्ट और मुस्क बुद्धि चावल को दिया गया। वहीं उत्तर प्रदेश के जलेसर धातु शिल्प को मिला है जीआई टैग। गोवा के गोवा बेबेंका और मनकुराडाम को मिला है। राजस्थान के बीकानेर काशितकारी शिल्प को मिला है। दोस्तों जैसे जैसे नए नए पॉइंट्स ऐड होते जाते हैं, नीचे से पुराने पॉइंट्स पीछे होते जाते हैं। ऐसा करने के पीछे उद्देश्य ये रहता है कि आपका ये जो है घटते क्रम में कम से कम आठ दस बार रिवीजन हो जाए, जब तक ये मतलब पास आउट हो, नए ऐड हो, तब तक ये पुराने पुराने आपके बार बार रिकॉल होते रहें, तो इससे आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। फिलहाल जीआई टैग क्या होता है इसके बारे में तो मैंने आपको बताया ही था कि इसके लिए एक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे में लाया गया था और ये एक्ट सॉरी बिल लाया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे में, एक्ट बना दो हज़ार तीन में और दो हज़ार चार में जो है सबसे पहले दार्जिलिंग की चाय को जीआई टैग दिया गया। दस साल के लिए वैलिडिटी होती है जीआई टैग की। आगे, हाल ही में केन्याई एथलीट ब्रिटाइस चेबेट ने कितने किलोमीटर की दौड़ में एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है?
तो केन्या की एथलीट है बेट्राइस चैबेट, इन्होंने अभी पाँच किलोमीटर की महिलाओं की दौड़ में एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। पिछला वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है, नया विश्व रिकॉर्ड बना है। इन्होंने चौदह दशमलव एक तीन मिनट में, मतलब चौदह मिनट तेरह सेकेंड में इन्होंने पाँच किलोमीटर की दौड़ पूरी की है, वो भी महिलाओं की। तो एक वर्ल्ड रिकॉर्ड इनका, इनके नाम बन गया है, ये नया विश्व रिकॉर्ड है, ठीक है ना। अच्छा, इसके साथ ही इन्होंने चौदह दशमलव उन्नीस मिनट के मिश्रित दौड़ का रिकॉर्ड भी बेहतर बनाया है अपना, मतलब मिक्स जो डबल दौड़ था उसको भी इन्होंने अपना सुधारा हुआ है और यहाँ पर तो वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। ये केन्या की एथलीट है बेट्राइस चैबेट। अगला, हाल ही में किसने पृथ्वी विज्ञान नामक योजना शुरू की? तो ये पृथ्वी विज्ञान नाम की योजना जो है पीएम मोदी जी ने शुरू की है। पीएम मोदी जी ने इसको मंजूरी दी पहले और अब ये शुरू हो गया है। ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तहत आएगा, एक व्यापक योजना है जिसमें पृथ्वी विज्ञान के अध्ययन को बढ़ावा दिया जाएगा और इसके लिए चार हजार सात सौ सत्तानवे करोड़ रुपए भी सैंक्शन किए गए हैं कि इतने करोड़ के खर्च किए जाएंगे जिससे पृथ्वी विज्ञान के प्रति लोगों का रुझान बढ़ सके, लोगों में अवेयरनेस फैलाई जा सके, लोगों में इंटरेस्ट पैदा किया जा सके और जो भी सरकार द्वारा हो सकता है उपाय इसके लिए वो पहल वगैरह के जरिए लागू कर सके। तो पृथ्वी विज्ञान पहल ये होगा और प्रधानमंत्री जी ने इसको मंजूरी दे दी है। ये कार्यक्रम 2021 से शुरू होकर के अगले पाँच सालों तक यानी 2026 तक चलने को लेकर था। तो मतलब 2021 से ही ये शुरू हुआ है और ये चीज़ें अब और व्यापक रूप से बढ़ाई जाएंगी। आगे केंद्र सरकार की प्रमुख योजनाएं जो पिछले दिनों में आई हुई हैं चर्चे, पिछले एक साल में कहें अगर, पिछले एक साल में चर्चे में जो रही हैं उनको हम लोग रिकॉल कर लेंगे। ये देखो, ये सारे के सारे रिवीजन पॉइंट्स आपके लिए लाया जाता है जिससे आपका रिवीजन बेहतरीन होता रहे। तो आप लोग ना वीडियो को लाइक कर दिया करो, लाइक करने का कोई चार्ज नहीं, सब्सक्राइब भी कर दो वीडियो को अगर देखते हो तो सब्सक्राइब भी कर ही लिया करो। चलिए, पीएम किसान भाई भंडारण प्रोत्साहन योजना शुरू की गई फसल की कीमतें निर्धारित करने में व्यापारियों के एकाधिकार को तोड़ने के लिए। और सरकारी कर्मचारियों के लिए क्षमता निर्माण योजना शुरू की गई थी। अमृत भारत स्टेशन योजना आई तेरह सौ नौ स्टेशनों का आधुनिकीकरण करने के लिए। पीएम श्री योजना छह हज़ार दो सौ सात स्कूलों के मॉडर्नाइजेशन के लिए आई थी। मिष्टी और अमृत धरोहर ये पूछा गया था एग्जाम में। आर्द्रभूमि मैंग्रोव को क्षेत्रों को पुनर्जीवित करने के लिए ये शुरू की गई है। अटल वयो अभ्युदय योजना जिसे अव्यय योजना कहते हैं, ये बुजुर्गों को सशक्त बनाने के लिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। विवाद से विश्वास योजना एमएसएमई की जब्त की गई जो कोविड के दौरान राशियां थी और संपत्तियां थी उनको वापस करने के लिए था। पोषण भी पढ़ाई भी योजना प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा को मजबूत करने के लिए था। एक सबसे महत्वपूर्ण योजना रही इस बार जो चर्चे में रही, पीएम विश्वकर्मा योजना। पीएम विश्वकर्मा योजना, ये भी ध्यान रखना योजना, इसको 17 सितंबर में 17 सितंबर को पीएम मोदी जी ने लॉन्च किया था, 17 सितंबर 2023 को, और इसकी घोषणा पहले ही की गई जा चुकी थी 15 अगस्त के भाषण में।
अगला, हाल ही में किस मंत्रालय ने प्रेरणा कार्यक्रम लॉन्च किया? तो प्रेरणा कार्यक्रम दोस्तों शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। नई एजुकेशन जो पॉलिसी है, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति है, उसको लागू करने की दिशा में कदम बढ़ाते हुए, मतलब उसके प्रति अवेयर किया जाए और लोग जो है जल्द से जल्द उसको, अ, मतलब, अ, प्रैक्टिकली जो है पॉसिबल कर सके। राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई तो 2020 में ही थी, लेकिन अभी तक पूरी तरीके से लागू हो नहीं पाई है। हालांकि कुछ राज्य जो हैं वो तेजी से अपने यहाँ लागू कर रहे हैं। जैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला पहला राज्य अगर पूछा जाए, पहला राज्य अगर पूछा जाए तब आप बताइएगा कर्नाटक है। कर्नाटक पहला राज्य है और सेकंड राज्य जो है वो है एमपी, मध्य प्रदेश है। ओके, तो नई, अ, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है 2020, ये 34 वर्षों के बाद आई है, 34 वर्षों के बाद आई है। पिछली वाली जो थी वो 1986 में आई थी, दूसरी वाली। ये कौन सी वाली है? ये तीसरे नंबर की है, ठीक है ना। जब से भारत आज़ाद हुआ है तब से तीसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति है ये। ये पूछा जा सकता है इससे रिलेटेड ये जानकारियां। तो अभी प्रेरणा कार्यक्रम लॉन्च किया गया है जिससे 9वीं से 12वीं कक्षा के जो छात्र हैं ना, उनके अंदर नेतृत्व के गुण आ सके और साथ ही साथ वे प्रेरणादायक अनुभव प्राप्त कर सके, वो उन्हें व्यावहारिक नॉलेज दिया जाए। और ये सब यही नई शिक्षा नीति में अपने है ही। केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। आगे, हाल ही में किस भारतीय शहर को इंटरनेशनल वेटलैंड सिटी के लिए नामांकित किया गया? तो दोस्तों अभी 3 भारतीय शहरों को इंटरनेशनल वेटलैंड सिटी के रूप में घोषित करने के लिए नामांकित किया गया है, इंदौर, भोपाल और उदयपुर। जिसमें से इंदौर और भोपाल तो आप जानते हो मध्य प्रदेश में है, उदयपुर जो है ये राजस्थान में है, राजस्थान की सिटी है उदयपुर। क्लियर है? तो इन 3 सिटी को जो है नॉमिनेट किया गया है फॉर इंटरनेशनल वेटलैंड। ये पर्यावरण, वन अनुसंधान और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत भेजा गया है वेटलैंड सिटी सर्टिफिकेशन या कहें एक्रेडिटेशन WCA के लिए। अब ये लोग अप्रूव कर देंगे अगर तो इनको मिल जाएगा प्रमाण, ठीक है, सर्टिफिकेशन मिल जाएगा। ये वेटलैंड होता क्या है? वेटलैंड मतलब आर्द्र भूमि, आर्द्र भूमि जो वेटलैंड साइट आप सुनते हो ना, जिसे रामसर साइट कहते हैं। रामसर साइट एक्चुअली में जैसे भारत में बात करें तो 75 रामसर साइट है आज के टाइम पर, 75 रामसर स्थल है। ईरान के रामसर शहर में 2 फरवरी 1971 को ना विश्व आर्द्र भूमि का एक कन्वेंशन हुआ था, वर्ल्ड वेटलैंड कन्वेंशन। तो इस वर्ल्ड वेटलैंड कन्वेंशन में ये कहा गया कि भाई अब से ना जितने भी दुनिया भर के ऐसे वेटलैंड्स हैं जो आर्द्र भूमियां हैं उनको चिन्हित किया जाएगा और उनको प्रिजर्व किया जाएगा, उनको संरक्षित किया जाएगा, जिससे, जिससे पक्षी पशु उनका लाभ उठा सके, प्रकृति भी, भी जो है, जो क्योंकि आर्द्र भूमियां जो हैं वो प्राकृतिक रूप से भी बहुत महत्व रखती हैं।
संतुलन बनाए रखने में, तो वो संतुलन बना रहे, इसके लिए ये कन्वेंशन हुआ था। और फिर इसीलिए चूंकि ये 2 फरवरी को हुआ था, इसीलिए हम लोग 2 फरवरी को हर बार मनाते हैं वर्ल्ड वेटलैंड डे, ठीक है ना। तो ईरान के रामसर शहर में ये हुआ था, इसीलिए यहाँ की जो साइट जो चिन्हित की जाती हैं उन्हें रामसर साइट्स कहा जाता है, ठीक है। और भारत में ऐसे 75 रामसर साइट अभी तक हो चुके हैं। पहली रामसर साइट अगर पूछी जाए तो वो चिल्का लेक थी। चिल्का झील तो आप जानते हो ना, भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है चिल्का झील उड़ीसा की। तो ये जो है सबसे पहली सबसे पहली रामसर साइट थी भारत की, ठीक है ना। First Ramsar site of India पूछा जाता है, आप याद रखना। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसे अंतरिक्ष विज्ञान नेतृत्व के लिए Order of the British Empire से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों अभी हाल ही में प्रोफेसर एड्रियन क्रूज को, ये एक साइंटिस्ट हैं और इनको अभी अंतरिक्ष विज्ञान में नेतृत्व के लिए Order of the British Empire से सम्मानित किया गया है। ये हैं क्रूज साहब, ये अंतरिक्ष विज्ञान पर काम कर रहे हैं, अभी भी काम कर रहे हैं और ये बर्मिंघम यूनिवर्सिटी में गुरुत्वाकर्षण तरंगों को लेकर के रिसर्च कर रहे हैं। अभी यूके और यूरोप जो है ना, ये सब लोग, इसके जितने भी वैज्ञानिक हैं, ये सब लोग जुटे पड़े हैं लीसा नाम के एक प्रोजेक्ट पर। लीसा जो प्रोडक्ट है ये लेजर इंटरफेरोमीटर स्पेस एंटीना का प्रोजेक्ट है। ये लोग स्पेस एंटीना एक बना रहे हैं। तो ये जो स्पेस एंटीना बन रहा है इसमें यूरोप के, यूके के वैज्ञानिक तो हैं ही, इसी में एक प्रमुख वैज्ञानिक जो है वो हैं प्रोफेसर एड्रियन माइकल क्रूज। तो इनको भी नेतृत्वकर्ता माना जा रहा है यहाँ पे। अच्छा, ये जो लीसा है ये कब तक लॉन्च करेगा? इसे यूरोपियन स्पेस एजेंसी लॉन्च करेगी 2030 के दशक के बीच में, ठीक है। तो ये प्रोजेक्ट पर ये भी काम कर रहे हैं। फिलहाल इनके योगदान के लिए प्रोफेसर एड्रियन माइकल क्रूज को Order of the British Empire से सम्मानित किया गया है। ये थे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। ब्रह्मास्त्र Current Affairs की अपनी पुस्तक आई हुई है, इस पुस्तक को आप ले सकते हो। पुस्तक अमेजन पर अवेलेबल है और अमेजन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें जनवरी से लेकर के दिसंबर तक के चैप्टर वाइज प्रश्नोत्तर माध्यम में संकलन किया गया है क्वेश्चंस का, और अमेजन पर जबरदस्त रेटिंग भी चल रही है। आप जाकर के रिव्यूज वगैरह भी देख सकते हो। बहुत सारे लोगों ने जिनके जिनके पास भी किताबें पहुंची हैं उन्होंने बढ़िया से रिव्यू किया है। आप जाकर के हर प्रकार की चीज़ें देख सकते हो, उसके बाद इसे ऑर्डर कर सकते हो। यहाँ पर खास बात यह है कि हर एक चैप्टर को बहुत ही अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ आपको समझाया गया है। कोई भी वन लाइनर आपको नहीं दिया गया है जिस प्रकार से आपका जो है मतलब केवल ऊपर ऊपर से पढ़ा करके निकला जाए, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पर यहाँ पर डिटेल जानकारियाँ दी गई हैं। जैसे यहाँ पर आपको daily current affairs पढ़ाया जाता है और टारगेट भी आप बना सकते हो। तो एक एक चैप्टर का टारगेट अगर बना करके पढ़ोगे तो अच्छे से तैयार भी हो जाएगा। आने वाले समय में आपका बुक का रिवीजन भी करवाया जाएगा कि कैसे कम से कम समय में आप जो है अच्छे से तैयार कर सकते हो इस बुक को, क्योंकि ये दो सौ चौंसठ पेजेस की बुक है। तो इसके लिए भी मैं वीडियोज़ वगैरह लाने वाला हूँ, इसके लिए प्लान कर रहा हूँ। तो आप इसको फटाफट से ऑर्डर कर दीजिए, जिससे आने वाले दो चार दिनों में जब वो क्लास शुरू हो तब तक आपके पास किताबें पहुँच गई रहे।
बाकी जो है आप रिव्यू वगैरह में देख सकते हो क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, कैसे हैं। टेलीग्राम ग्रुप अपना ज्वाइन करो, टेलीग्राम चैनल पर पीडीएफ भेजी जा रही है डिटेल वाली, तो आप वहां से उसे डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम पर जाना है, mjt education सर्च करना है और ज्वाइन कर लेना है चैनल को। और कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, 4 जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस बनाया गया, यह शुरुआत कब से हुआ था? 2019 से। चर्चे में रही पुस्तक राम मंदिर राष्ट्र मंदिर एक साझी विरासत लिखा किसने है? प्रोफेसर गीता सिंह और आरिफ खान भारती ने। आज आपको क्या बताना है, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी होती है, वर्तमान में कितनी क्षमताएं हैं, गोवा की राजकीय भाषा क्या है। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों के बारे में आपको जो भी पता हो डिटेल में जरूर आंसर करना। इसकी पीडीएफ क्विज आपको mjt ऐप पर मिलेगी। मैं आपको कल की वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।